Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. Guys मेरा नाम चेतन पारिक है। अपन जो एक सीरीज कर रहे थे जिसका नाम है RS Aggarwal, जिसके अपन इंग्लिश वाली जो बुक है उसके सॉल्यूशन अपन कर रहे थे। तो उसमें एलसीएम और एचसीएफ वाला जो चैप्टर है उसके टोटल अब तक छह पार्ट्स आ चुके हैं। अब जो है ये सातवां पार्ट होगा। इसमें अपन 91 से आगे जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व करेंगे। अगर कोई क्वेश्चन मिस होता है तो मैंने आपके लिए छोड़ा है, वो बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन होगा, तो वो आपको करना है साथ में, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे जो इस वीडियो में मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ, पहले एक बार साथ साथ में आप ये भी ट्राई करें, उनके बाद जो बचे हुए क्वेश्चन है वो जो है एक बार आप ट्राई करें। देखो क्या कह रहा है सबसे पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, the greatest number of four digits which is divisible by 15, 25, 40 and 75 is. इन चारों में से चार जो ऑप्शन अपन को दे रखे हैं इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है चार डिजिट का, जो ये जो अपन को चार नंबर गिवन है इनसे डिविजिबल हो। क्लियर है? तो देखो कैसे करना है। सबसे पहले देखो, अगर मुझे नंबर 15 से डिविजिबल कराना है, अगर मुझे 25 से भी डिविजिबल कराना है, अगर मुझे 40 से भी डिविजिबल कराना है और 75 से भी डिविजिबल कराना है, तो इस केस में मुझे एक एलसीएम लेना पड़ेगा। क्योंकि अगर मैं एलसीएम लेता हूं तो वही एक नंबर होता है जिसमें इन सब नंबर का डिवाइड जाता है। तो अगर मैं एलसीएम लेता हूं, अगर मैं एलसीएम को ही चेक कर लेता हूं कि चारों में से कौन एलसीएम से डिविजिबल है, तो वही नंबर इन चारों से डिविजिबल होगा। सही है। तो देखो यहाँ पे मैं एलसीएम लेता हूँ, तो अगर मैं पांच लेता हूँ यहाँ पे कितना बचेगा तीन, यहाँ पे बचेगा पांच, यहाँ पे बचेगा आठ और यहाँ पे कितना बचेगा वन और फाइव, वन और फाइव। क्लियर है। उसके बाद देखो जब मैं थ्री लेता हूँ तो ये थ्री यहाँ से हट जाएगा, यहाँ से कितना आएगा फाइव। उसके बाद जब मैं फाइव लेता हूँ तो ये फाइव और ये फाइव भी चला गया। उसके बाद कितना बचा एट बचा। ठीक है, एक बार के लिए इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है देखो, आठ तो पाँच कितने होंगे चालीस, ठीक है, और चालीस इंटू तीन कितने होंगे, चालीस इंटू तीन हो गए एक सौ बीस, और एक सौ बीस इंटू पाँच अपन जब करते हैं तो कितना आता है देखो अपने पास छह सौ। आई बात समझ में? यानी इन सारे नंबर का जो एलसीएम है वो एलसीएम अपने पास कितना आया छह सौ आया। ठीक है, यहाँ तक। अब उसके बाद देखो आगे कैसे करना है। एक बार के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि अपने पास जो एलसीएम आया है वो छह सौ से आया है। मतलब इन चारों ऑप्शंस में से वो नंबर जो 600 से पूरी तरीके से डिविजिबल है वही अपना आंसर होगा और लार्जेस्ट नंबर होना चाहिए। क्लियर है? क्योंकि देखो ग्रेटेस्ट नंबर है, हो सकता है ऑप्शन के अंदर दो ऑप्शन ऐसे हो जो 600 से डिविजिबल हो, लेकिन उस केस में जो बड़ा होगा उसको अपन आंसर टिक करेंगे। देखो अपन सबसे बड़े वाले एग्जाम्पल से ही शुरुआत करते हैं। क्या ये वाला नंबर 600 से डिविजिबल है क्या? तो अगर अपन डिवाइड करके देखते हैं अपन को पता चलेगा 600 से डिविजिबल ये नहीं है। ठीक है, अगर आप इसको देखो 600 से डिवाइड करके देखते हो तो बिल्कुल पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है। तो बाकी का ऑप्शन आपको चेक करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ऑलरेडी ये जो है बचे हुए दो ऑप्शन से बड़ा है, यानी अपना आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। आई बात समझ में? चलते हैं देखो नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, पहले एक बार आप खुद ट्राई करें क्या कह रहा है ये क्वेश्चन।
ये कह रहा है the smallest number which when diminished by seven is divisible by twelve, sixteen, eighteen, twenty one and twenty eight. इन सारे नंबर से पूरी तरीके से डिविजिबल हो जाता है। कब हो जाता है? जब आप गिवन नंबर को सात से माइनस कर दो, सात से कम कर दो, ठीक है। तो अपन फिर से वही करेंगे, एक बार के लिए इन सबका एलसीएम लेंगे, क्योंकि अगर एलसीएम आप लेते हो तो एलसीएम एक ऐसा नंबर है जो जिसमें इन सारे नंबर्स का डिवाइड जाता है। तो अगर एलसीएम अगर अपन लेते हैं तो अपन डायरेक्टली ऑप्शन से चेक कर सकते हैं। तो देखो एक बार इन सबका एलसीएम लेता हूं मैं, तो अगर मैं यहाँ पे तीन लेता हूँ तो यहाँ से कितना आएगा, देखो चार आएगा, यहाँ से कितना आएगा मेरे पास छह आएगा, यहाँ से कितना आएगा सात आएगा, ठीक है। उसके बाद देखो जब मैं सात लेता हूँ, सात लेने पर ये वाला सात कट जाएगा, यहाँ से जब मैं सात लेता हूँ तो कितना आएगा देखो चार आएगा, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद देखो मैं दो लेता हूँ एक बार के लिए, दो लेने पर यहाँ से दो आया, यहाँ से कितना आएगा आठ आएगा, यहाँ से तीन आएगा और यहाँ से कितना आएगा दो आएगा। उसके बाद तीन ले लेते हैं, यहाँ से तीन हट गया, क्लियर है। उसके बाद देखो दो ले लेते हैं, ये दो हट गया, ये दो हट गया और यहाँ से कितना बचेगा चार, और इस चार को भी फिर जो है मैं फाइनली यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ तक क्लियर। अब इन सबको मुझे मल्टीप्लाई कराना है तो कितना आएगा देखो चार इंटू दो कितने हो गए आठ, और आठ इंटू तीन कितने हो गए चौबीस, चौबीस इंटू दो कितने हो गए अड़तालीस, ठीक है। और अड़तालीस इंटू तीन कर लेते हैं पहले, अड़तालीस इंटू तीन जब मैं करता हूँ कितना आएगा मेरे पास वन फोर्टी फोर, और one forty four into seven जब मैं करता हूँ तो कितना आएगा अट्ठाईस, और अट्ठाईस और दो कितने हो गए तीस, और सात और दस कितने हो गए, सात और तीन कितने हो गए दस। मेरे पास मतलब एलसीएम कितना आ रहा है एक हजार आठ आ रहा है। मतलब एक हजार आठ जो है वो पूरी तरीके से इन सारे के सारे नंबर्स से डिविजिबल है। लेकिन ये कह रहा है कि सात घटाने के बाद डिविजिबल हो, तो मैं क्या कर देता हूँ इसके अंदर सात जोड़ देता हूँ। तो देखो अपने पास क्या मिलेगा अपन को एक हजार पंद्रह मिलेगा। मतलब एक हजार पंद्रह एक ऐसा नंबर है जिसमें से जब आप सात घटाते हो तो जो नंबर आपको मिलता है वो गिवन चारों या सॉरी पांचों नंबर से जो है पूरी तरीके से डिविजिबल है। यानी अपना आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। चलते हैं देखो नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल भी एक बार आप खुद ट्राई करें पहले क्या कह रहा है ये question, the least number which when increased by five is divisible by each one of twenty four, thirty two, thirty six and fifty four। ठीक है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है जो भी अपन ने पहले किया था। तो यहाँ पे भी अपन क्या करेंगे देखो एक बार के लिए इन सब का एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम देखते हैं कितना आ रहा है, twenty four, thirty two, thirty six और फिफ्टी फोर। इन सब का एक बार के लिए जब मैं एलसीएम लेता हूँ तो देखो अगर मैं चार कॉमन लेता हूँ तो यहाँ से कितना आएगा छः, यहाँ से कितना आएगा आठ, यहाँ से कितना आएगा नौ, ठीक है। और चार का डिवाइड इसमें तो जा नहीं रहा है लेकिन दो का तो जा रहा है, तो यहाँ पे कितना बचेगा पीछे अपने पास सत्ताईस, ठीक है। उसके बाद जब मैं तीन लेता हूँ तो यहाँ से मेरे पास आएगा नौ, यहाँ से कितना आएगा तीन, ठीक है, यहाँ से कितना आएगा दो, और ये आठ तो यूं का यूं पड़ा है। उसके बाद में क्या करता हूँ मैं, फिर से तीन लेता हूँ तो यहाँ से ये तीन हट जाएगा और यहाँ पे तीन आ जाएगा। फिर से जब मैं तीन लेता हूँ तो ये वाला तीन हट गया और उसके बाद मैं आठ लेता हूँ तो ये आठ हट गया, दो भी उसमें शामिल हो गया था। ठीक है, इन सारी चीजों को मुझे मल्टीप्लाई कराना और देखना है क्या मिलता है। चार इंटू तीन बारह, ठीक है, बारह इंटू तीन कितने हो गए छत्तीस, और छत्तीस इंटू तीन जब अपन करते हैं तो नब्बे और अठारह एक सौ आठ, और एक सौ आठ इंटू आठ एक बार के लिए मैं करता हूँ तो कितना मिलता है चौंसठ, यहाँ पे आएगा छः और यहाँ पे आएगा आठ, यानी मुझे कितना मिला आठ सौ चौंसठ। तो आठ सौ चौंसठ एक ऐसा नंबर है जो इन सारे के सारे नंबर्स से डिविजिबल है, लेकिन ये कह रहा है कि नंबर डिविजिबल कब होना चाहिए, जब आप पांच इंक्रीज करते हो तो वो डिविजिबल होना चाहिए। तो आप क्या करो, इस बार पांच डिक्रीज कर दो तो आपको कितना मिलेगा फाइव एट नाइन। ये अपना क्या हो गया आंसर। मतलब कहने का मतलब क्या हुआ कि फाइव एट फाइव नाइन जो एक ऐसा नंबर है जिसमें जब आप पांच जोड़ते हो तो जो नंबर आपको मिलेगा वो इन गिवन चारों नंबर से पूरी तरीके से डिविजिबल होगा। यानी फिलहाल अपना आंसर क्या होगा एट फाइव नाइन। हो सकता है इसके अंदर दो ऑप्शन ऐसे मिल जाए जो गिवन कंडीशन को सेटिस्फाई करे, तो दो ऑप्शन मिलने के केस में अपन क्या करेंगे, अपन ये वाली लाइन देखेंगे, अपन को क्या चाहिए, लीस्ट नंबर चाहिए। तो लीस्ट नंबर अगर ऐसा हो किसी केस में कि दो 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 ऑप्शन जो है कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो उसमें अपन देखेंगे कि छोटा कौन है, उसको अपन आंसर टिक लगा देंगे। क्लियर है। चलते हैं देखो नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है, a number less than 500 when divided by 4 5 6 and 7 leaves remainder 1 in each case the number is। ये कह रहा है कि 500 से छोटा एक नंबर है और उस नंबर को जब आप 4 5 6 और 7 से डिवाइड करते हो तो हर केस के अंदर एक जो है रिमाइंडर छोड़ता है। तो फिर से मैं क्या करता हूँ एक बार के लिए कि ये जो नंबर है अपने पास 4 5 6 और 7, इन सब का एलसीएम ले लेता हूँ, क्योंकि एलसीएम ही एक ऐसा नंबर है जिसमें इन चारों नंबर का डिवाइड जाएगा। तो अगर एलसीएम ले लेता हूँ तो मैं को डायरेक्टली ये जो ऑप्शन है उससे चेक कर सकता हूँ। तो देखो एक बार के लिए जब मैं दो लेता हूँ यहाँ पे कितना आएगा दो, यहाँ पे कितना आएगा तीन। उसके बाद देखो सारे के सारे जो है प्राइम नंबर है अपने पास, तो सारे के सारे एज इट इज आ जाएंगे, दो इंटू पाँच इंटू तीन इंटू सात। ठीक है, अब देखो इन सारी चीजों को मल्टीप्लाई मुझे करना है तो सात इंटू तीन कितने हो गए इक्कीस, और इक्कीस इंटू पाँच कितने हो गए, इक्कीस इंटू पाँच अपने पास हो जाएंगे ये एक सौ पाँच, और एक सौ पाँच इंटू दो कितने हो गए अपने पास दो सौ दस, और दो सौ देखो सात इंटू तीन कितने हो गए इक्कीस, और इक्कीस इंटू दो कितने हो गए अपने पास फोर्टी टू, और फोर्टी टू इंटू ये जो दस है वो कितने हो जाएंगे चार सौ बीस। ठीक है, मतलब चार सौ बीस एक ऐसा नंबर है जो इन गिवन चारों नंबर से डिविजिबल है। लेकिन मुझे क्या चाहिए, रिमाइंडर एक चाहिए, तो मैं एक इसके अंदर क्या कर देता हूँ ऐड कर देता हूँ, तो कितना मिलेगा आपको चार सौ इक्कीस। क्लियर है। अब कहने का मतलब क्या हुआ कि 421 एक ऐसा नंबर है जिसमें आप जब इन गिवन चारों नंबर का डिवाइड करते हो तो एक रिमाइंडर बचेगा। ठीक है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा देखो 421।
क्लियर है? अगर आप एलसीएम एचसीएफ नहीं लेकर करना चाहते हो, डायरेक्ट करना चाहते हो, तो फिर आप एक एक करके ऑप्शन को चेक करो कि चार से डिवाइड करो इसको, देखो एक रिमाइंडर आ रहा है नहीं आ रहा है, फिर पांच से करके देखो, फिर छह से करके देखो, फिर सात से करके देखो। अगर ऑप्शन सेटिस्फाई हो जाए तो उसको आंसर लगा दो, नहीं तो नेक्स्ट ऑप्शन चेक करो। क्लियर है? इस तरीके से करना है गाइस, साथ साथ में आप जरूर करें। देखो क्या कह रहा है नेक्स्ट सवाल, What is the greatest number of three digit which when divided by six, nine and twelve leaves a remainder of three in each case। Her case के अंदर जो है तीन रिमाइंडर देता है। देखो मैं क्या करता हूँ फिर से यहाँ पे ये जो छह है, ये नौ है और ये जो बारह है, इन सबका एलसीएम ले लेता हूँ। ठीक है, तो इन सबका एलसीएम जब अपन लेते हैं, देखो सिंपल तरीका है, तीन जब मैं लेता हूँ यहाँ पे कितना आएगा दो, यहाँ पे तीन लेता हूँ यहाँ पे कितना बचेगा तीन, यहाँ पे कितना बचेगा चार। क्लियर है? उसके बाद देखो जब मैं चार लेता हूँ तो चार ये कट गया, चार में दो पहले से इंक्लूडेड है तो ये भी चला गया, उसके बाद कितना आ जाएगा तीन। ठीक है, तो अपन को कितना मिल जाएगा यहाँ से चार इंटू तीन बारह और बारह इंटू तीन कितना होगा छत्तीस। इस टाइप के देखो अगर छोटे नंबर आते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हो एलसीएम लेने के लिए कि सबसे बड़ा वाला जो नंबर है ना गिवन वैल्यूज में जो सबसे बड़ा वाला नंबर है आप उसकी टेबल पढ़ना शुरू कर दो और वहां पे जाके रुको जहां तक इन सारे के सारे नंबर का डिवाइड जाए। जैसे देखो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर हो गया, क्या ट्वेंटी फोर में सिक्स का डिवाइड जाता है? बिल्कुल जाता है, लेकिन क्या नाइन का जाता है? नहीं जाता है, तो छोड़ो आगे चलो। थर्टी सिक्स के अंदर जाता है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के अंदर सिक्स का जाता है, बिल्कुल सही। नाइन का जाता है क्या? बिल्कुल जाता है, ट्वेल्व का तो जाएगा ही, यानी थर्टी सिक्स अपना क्या हो गया एलसीएम हो गया। तो आप एलसीएम कैसे भी ले सकते हो, ये टेक्निक्स आपने पढ़ी होगी। फिलहाल अपन जो है सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं, पर्टिकुलर जब अपन टॉपिक करेंगे तो अपन देखेंगे कैसे लेते हैं एलसीएम एचसीएफ। देखो थर्टी सिक्स फिलहाल अपने पास क्या आ गया है, थर्टी सिक्स अपने पास एलसीएम आ गया है। अब ये कह रहा है कि तीन डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है जिनको जब आप इन नंबर से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर जो है तीन बचता है। ठीक है, तो देखो अगर नंबर ये छत्तीस है तो अगर मैं तीन सौ साठ लिखता हूं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो तीन सौ साठ जो है ऑलरेडी छत्तीस का मल्टीपल है। अब अगर तीन सौ साठ को मैं दो से मल्टीप्लाई भी कर दूं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सात सौ बीस भी जो है छत्तीस का मल्टीपल है। अब मुझे क्या करना है कि छह से नाइन से और बारह से डिवाइड लगाना है। ठीक है, तो नंबर जो है इससे भी डिविजिबल होना चाहिए। तो एक बार के लिए अपन क्या करते हैं कि ये सबसे बड़ा नंबर क्या होता है तीन डिजिट का नाइन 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 होता है, उसके अंदर सात सौ बीस तक अपन पहुंच जाते हैं। तो कितना आएगा देखो रिमाइंडर नाइन सेवन और टू। ठीक है, इसके अंदर देखो फिर से जब मैं इसको छत्तीस के करीब लेके जाता हूँ, देखो छत्तीस इंटू जब मैं पांच करता हूँ मुझे कितना मिलता है वन एट्टी मिलता है। ठीक है, वन एट्टी मिलता है तो वन एट्टी एक बार के लिए इसमें से फिर से माइनस कर दो, देखो कितना मिल रहा है यहाँ पे नाइन और सेवनटीन माइनस एट करेंगे, सेवनटीन माइनस एट जब मैंने किया तो मुझे कितना मिला नाइन। फिर देखो इसमें से मैं सेवेंटी टू माइनस कर देता हूँ, हर बार मैं वही चीजें मल्टीपल में थर्टी सिक्स के मल्टीपल में जो भी चीजें है ना वो मैं माइनस करते जा रहा हूँ। ठीक है, तो देखो 99 में से जब मैंने 72 माइनस किया तो मुझे कितना मिल रहा है, देखो 27 मिल रहा है। आई बात समझ में? मतलब कहने का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, फाइनली ये जो 27 है मैंने रिमाइंडर निकाला है, ये रिमाइंडर क्या दर्शा रहा है कि जब आप इस ट्रिपल नाइन को 36 से डिवाइड करते हो तो आपको रिमाइंडर के रूप में 27 मिलेगा, ठीक है। लेकिन मुझे रिमाइंडर नहीं चाहिए एक बार के लिए, तो मुझे वो नंबर चाहिए जो एग्जैक्टली डिविजिबल है। तो मैं क्या कर देता हूँ कि ये जो 339 है इसमें से 27 को माइनस कर देता हूँ ताकि वो नंबर मिल जाए ग्रेटेस्ट नंबर तीन डिजिट का जो एग्जैक्टली 36 से डिविजिबल है। देखो कितना आ रहा है यहाँ पे 2, यहाँ पे कितना आ रहा है 7, यहाँ पे कितना आ रहा है 9। मतलब 972 एक ऐसा नंबर है, ग्रेटेस्ट नंबर है तीन डिजिट का, जो इन सारे के सारे नंबर्स से पूरी तरीके से डिविजिबल है। आई बात समझ में? ठीक है। अब अगर ये नौ सौ बहत्तर पूरी तरीके से डिविजिबल, लेकिन लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि मुझे तीन जो है रिमाइंडर के रूप में चाहिए, तो इसमें तीन जोड़ दो, कितना आएगा 9, 7 और 5, यानी अपना आंसर कितना हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? देखो एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करके बता देता हूँ अपना किस तरीके से करना है। एलसीएम तक तो क्लियर है, एलसीएम कैसे लेना है 36, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है ग्रेटेस्ट नंबर हो और तीन डिजिट का हो, तो ग्रेटेस्ट नंबर तीन डिजिट का कौन सा होता है, देखो ट्रिपल नाइन होता है, ठीक है। अब ट्रिपल नाइन तो हो गया, लेकिन मुझे क्या चाहिए कि तीन डिजिट का तो हो प्लस उसके साथ ग्रेटेस्ट भी हो और उसके साथ 36 से डिविजिबल भी हो। तो मैंने 36 से डिविजिबल करने के लिए क्या किया है कि इसके अंदर मैंने 36 का डिवाइड करके देखा है, ठीक है। और मैंने देखा है कि फाइनली रिमाइंडर आ कितना रहा है, रिमाइंडर 27 आ रहा है। अब 27 में तो 36 का भाग जा नहीं रहा है, तो मैंने क्या कर दिया 27 अगर रिमाइंडर आ रहा है तो 27 को माइनस ही कर दिया नंबर में से, तो मुझे क्या मिला 972। ये जो 972 है देखो 36 से पूरी तरीके से डिविजिबल, आप डिवाइड करके भी देख सकते हो। अब अगर पूरी तरीके से डिविजिबल है, मुझे क्या चाहिए था, तीन रिमाइंडर चाहिए था, तो मैंने तीन इसके अंदर क्या कर दिया, ऐड कर दिया और अपना आंसर कितना आ गया 975। क्लियर है? देखो इस तरीके से इस सवालों को करने होते हैं। चलते हैं देखो अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल क्या है, पहले एक बार आप खुद भी ट्राई करें साथ साथ में। क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या कह रहा है देखो एक बार इस स्लाइड को थोड़ी छोटे कर देता हूं मैं। देखो, let the least number of six digits which when divided by 4, 6, 10 and 15 leaves in each case the same remainder of 2। ये कह रहा है कि छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर मुझे बताओ, जब आप उस नंबर को इन नंबर्स से डिवाइड करते हो तो हर केस में दो रिमाइंडर छोड़ता है, ठीक है। तो वो नंबर अगर n है तो आपको बताना है कि n में जो डिजिट्स है उन सबका सम कितना है। आई बात समझ में कैसे करना है? तो देखो सबसे पहले तो जो क्वेश्चन कह रहा है वो नंबर एक बार के लिए मन में अज्यूम कर लो। क्वेश्चन कह रहा है the least number of six digit. देखो छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर कौन सा होता है, तो छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर आपके सामने है, क्या होता है एक लाख। सबसे छोटा तो यही है, देखो इससे छोटा तो फिर ये आ जाएगा, एक कम करते ही तो फिर ये आ गया, ये तो पांच डिजिट का ही हुआ। आई बात समझ में? तो सबसे छोटा छह डिजिट का नंबर क्या होता है तो वो मैंने आपके सामने लिख दिया, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन ये कह रहा है कि इन सबसे डिवाइड करने पर दो रिमाइंडर आए। अगर रिमाइंडर को एक बार के लिए भूल जाए, मेरे, मेरे को तो सिर्फ यही पता चल जाए कि इन सबसे पूरी तरीके से डिविजिबल हो तो ही अपना काम हो जाए, फिर अपन दो ऐड कर देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार के लिए चार, छह, दस और पंद्रह का क्या लेता हूँ, एलसीएम लेता हूँ, ठीक है। तो देखो एलसीएम जब मैं लेता हूँ तो क्या करते हैं, देखो पंद्रह का टेबल पढ़ते हैं, पंद्रह और पंद्रह इंटू दो कितने हो गए, तीस। क्या तीस के अंदर इन सबका डिवाइड जाता है क्या? नहीं जाता है, देखो चार का। फिर पैंतालीस के अंदर भी नहीं जाता है, लेकिन जब साठ तक मैं पहुंचता हूँ तो देखो साठ के अंदर सबका डिवाइड जा रहा है। क्लियर है? मतलब इन सबका एलसीएम कितना हुआ मेरे पास, साठ हुआ। अब करना क्या है अपन को कि अपन को इस साठ को इसके अंदर डिवाइड करके देखना है और देखना है कि रिमाइंडर क्या बच रहा है, ठीक है। तो इस साठ को डिवाइड करने की ही एक टेक्निक है। क्या करना है अपन को कि अगर साठ से चेक कर रहे हो तो आप एक बार के लिए साठ हजार से ही चेक कर लो, ठीक है। अगर आप साठ हजार से चेक करते हो तो आपको पता चलेगा कि रिमाइंडर कितना आ रहा है, चालीस हजार आ रहा है। फिर देखो साठ हजार से नहीं करके एक बार के लिए आप क्या करो, छत्तीस हजार से कर लो, क्योंकि चालीस हजार तक आप पहुंच रहे हो तो छत्तीस हजार उसके नियर बाई रहेगा। छत्तीस हजार देखो साठ का मल्टीपल भी है, तो साठ हजार चालीस हजार के अंदर जब आप छत्तीस हजार का डिवाइड लगाते हो तो कितना रिमाइंडर आ रहा है, देखो चार हजार आ रहा है। अब इस चार हजार के अंदर छत्तीस सौ का लगा लो, क्योंकि छत्तीस सौ भी देखो साठ का मल्टीपल है, तो कितना आ रहा है देखो चार सौ आ रहा है। आई बात समझ में? फिर चार सौ के अंदर आप तीन सौ साठ का लगा लो, क्योंकि तीन सौ साठ भी देखो साठ का मल्टीपल, रिमाइंडर कितना आ रहा है, चालीस आ रहा है। यानी फाइनली मुझे पता चल गया रिमाइंडर कितना आ रहा है, चालीस। अब चालीस के आगे देखो कोई भी एक ऐसा नंबर नहीं है जो साठ का मल्टीपल हो और चालीस को डिवाइड कर सके। मतलब मुझे पता चल गया फाइनली कि जब मैं एक लाख को साठ से डिवाइड करता हूं तो मुझे रिमाइंडर के रूप में कितना मिलता है, चालीस मिलता है। क्लियर है? एक बार इसको इरेज कर दूं मैं। देखो क्या है कि जब आप एक लाख को एक लाख को साठ से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर कितना मिलता है, रिमाइंडर मिलता है चालीस। आप कन्वेंशनल तरीके से भी डिवाइड करके देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा कि रिमाइंडर चालीस मिलता है, ठीक है। तो अगर रिमाइंडर चालीस मिल रहा है, इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि आप इसको जब साठ से डिवाइड कर रहे हो तो चालीस बच रहे हैं, तो चालीस क्यों बच रहे हैं, आप चालीस तो जोड़ दो इसके अंदर, ठीक है। चालीस अगर बच रहा है तो आप क्या करो, चालीस इसके अंदर पहले से ही जोड़ दो, तो सॉरी चालीस जो है, देखो वापस से लिखता हूं मैं इस चीज को, हाँ एक लाख के अंदर जब मैंने साठ का डिवाइड लगाया तो मुझे पता चला कि चालीस रिमाइंडर बच रहा है, चालीस रिमाइंडर बच रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इसके अंदर बीस जोड़ देता हूं, अगर इसके अंदर मैं बीस जोड़ देता हूं तो मुझे जो नंबर मिलेगा वो एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा साठ से, क्योंकि देखो चालीस रिमाइंडर आ रहा है, अगर इसके पास बीस और होता तो ये तो एक बार और डिवाइड कर देता। आई बात समझ में नहीं आई? यानी अपने पास नंबर क्या आएगा, एक लाख बीस हजार, मतलब एक लाख बीस हजार छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर है जो इन गिवन नंबर्स से पूरी तरीके से डिविजिबल है। क्लियर है? अब ये तो पूरी तरीके से डिविजिबल है, मुझे क्या चाहिए, दो रिमाइंडर चाहिए, तो इसके अंदर मैं क्या कर देता हूँ, दो ऐड कर देता हूँ, कितना आएगा वन जीरो जीरो टू और टू। आई बात समझ में? यानी एन क्या है अपना एक लाख बाईस हजार। ये पूछ रहा है सम ऑफ डिजिट्स कितना होगा, तो इन सारे नंबर का जो ये सारे के सारे जो डिजिट्स है इन सबको अपन को ऐड करना है, कितना आएगा, पांच आएगा। यानी अपना आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी पांच। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है गाइस। इस टाइप के जब आप पांच से छह क्वेश्चन आप अपने हाथों से करोगे तो अपना आपको जो दिमाग है इस टाइप के क्वेश्चन के अंदर चलना थोड़ा शुरू हो जाएगा। ठीक है, आप साथ साथ में जरूर करते रहें क्योंकि एक ही टाइप के सवाल जो है देखो बार बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, और कुछ कुछ क्वेश्चन मैंने आपके लिए भी छोड़ा है तो वो आपको साथ साथ में करते जाना है। क्लियर है? तो फिलहाल देखो गाइज इस वीडियो के अंदर अपन इतना ही रखते हैं। आगे आने वाला जो पार्ट होगा उसके अंदर अपन आने वाले जो अपकमिंग क्वेश्चन होंगे उनको सॉल्व करेंगे। Thank you.